दोस्तों आज है मेरे पास Samsung Galaxy F15 5G। ये सबसे सस्ता यहाँ पर 5G phone है जिसमें आपको ही एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। काफ़ी अच्छे कलर्स के साथ आपको देखने को मिल जाएगा। इसका प्राइमरी कैमरा भाई 50 मेगापिक्सल का है और इसमें भाई अल्ट्रा वाइड कैमरा सिर्फ 5 मेगापिक्सल का दिया गया, लेकिन अब इसको चेक करेंगे। इसमें आपको भाई काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस देखने को मिल जाती है, जैसे कि पोर्ट्रेट मोड वगैरह है। जो बेसिक आपको यहाँ पर ऑप्शन चाहिए वो सारी देखने को मिल जाएगी। हाई एंड ऑप्शंस जैसे कि पोर्ट्रेट वीडियोस वगैरह वो इसमें आपको देखने को नहीं मिलती है। इसमें आपको भाई 180p 30 frame तक मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग और फ्रंट कैमरा 13 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा। अब सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की। तो सबसे पहले बात करते हैं कि इसमें आपको क्या ऑप्शन देखने को मिलती है। ओनली भाई फुल एच डी थर्टी तक आप यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ प्राइमरी कैमरा से वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो भाई अगर तो आप डिटेल्स चेक करो, यहाँ पर डिटेल्स काफ़ी ज़्यादा सही देखने को मिलती है प्राइमरी कैमरा से। आप यहाँ पर फोकस को टच करके भी यहाँ पर अच्छे से एडजस्ट कर सकते हो, एक्सपोजर वगैरह, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर गाइस स्काई की, तो आज क्लाउड है स्काई पे, तो आपको यहाँ पर कलर स्काई का नॉर्मल ही देखने को मिलेगा। इसमें भाई जूमिंग क्वालिटी भी आपको उतनी अच्छी देखने को नहीं मिलती है, लेकिन हाँ जो कलर्स वगैरह है वो आपको काफ़ी बेटर यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इसमें भाई स्टेबलाइजेशन आपको दी गई है, लेकिन इस टाइम अभी मैंने इनेबल नहीं की है, तो आपको मैक्सिमम जो फील्ड देखने को मिल जाती है वो कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी बैक कैमरे से। और मैं अभी वॉक कराऊँ तो इसकी इस तरीके की स्टेबलाइजेशन है। थोड़ी दोस्तों अभी हो चुकी है नाइट और आप क्वालिटी देख सकते हो कि किस तरीके की है। और मतलब इसमें जो स्टेबलाइजेशन अब मैंने ऑन कर रखी है तो आपको किस तरीके का यहाँ पर देखने को मिल रहा है सिनेरियो, वो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। लेकिन लो लाइट में दोस्तों जैसी बहुत ज़्यादा डार्कनेस आएगी एरिया में, तो इसका कैमरा दोस्तों वहाँ पर अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता है, वो आप क्लियरली यहाँ पर देख सकते हो। जैसे ही लो लाइट में जाएगा कैमरा, इसका कैमरा अच्छे से परफॉर्म नहीं करता। अब इसमें अल्ट्रा वाइड कैमरा है भाई ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स का, तो उसमें मैं आपको अभी दिखाता हूँ कि मैक्सिमम आपको कितना वहाँ पर एंगल देखने को मिल जाएगा, मतलब कितना ये अच्छे से यहाँ पर वीडियोस बना सकता है, कितने वाइड एंगल पे, तो उसको मैं यहाँ पर अभी आपको दिखा देता हूँ। तो ये दोस्तों कुछ फाइव मेगापिक्सल की यहाँ पर क्वालिटी है, कलर्स वगैरह काफ़ी सही है, सनी डे है पूरा, तो कुछ इस तरीके की क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी। लेकिन भाई फाइव मेगापिक्सल का कैमरा है तो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट सी वीडियो आपको देखने को मिलेगी, एक्सपेक्टेशन आपको यहाँ पर ज़्यादा नहीं रखनी होगी। स्काई का कलर भी आपको यहाँ पर कई बार लगेगा कि भाई थोड़ा अजीब सा कलर आ रहा है। अगर इसमें बात करें पोर्ट्रेट मोड की यहाँ पर, तो काफ़ी अच्छे से भाई डिटेक्शन कर लेता है जो इसका पचास मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, क्योंकि भाई जो कलर्स है वो काफ़ी ज़्यादा सही है। samsung के कलर्स भाई आप अगर सस्ता फ़ोन भी लोगे तब भी काफ़ी अच्छे निकाल कर दे देते हैं। अब ये भी यहाँ पर एक पोर्ट्रेट मोड है, इसमें मैं आपको दिखाता हूँ भाई अगर आप एजेस चेक करो तो काफ़ी अच्छे से यहाँ पर एजेस डिटेक्शन की गई है, तो samsung के फ़ोन में भाई काफ़ी अच्छा ये काम का होता है। इसमें भाई आपको मिल जाते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन जैसे कलर डिटेक्शन वगैरह, तो उससे आप कुछ इस तरीके की कलर पॉइंट वगैरह, उससे आप कुछ इस तरीके की फ़ोटोज़ निकाल सकते हो। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर अल्ट्रा वाइड कैमरा की।
अल्ट्रा वाइड कैमरा में भाई गाइस फाइव मेगापिक्सल का आपको पता होगा, लेकिन भाई जो कलर्स है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिल जाते हैं। इस फोटो में आप देख सकते हो भाई डायनेमिक रेंज का थोड़ा बहुत इशू रहेगा, क्योंकि अभी तो मैं पहाड़ों में हूँ तो उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। अब बात करते हैं भाई प्राइमरी कैमरा से कुछ खींचे गए यहाँ पर सैंपल्स की, तो कैसे निकल कर आते हैं। भाई ये 50 मेगापिक्सल से डेडिकेटेड 50 मेगापिक्सल से मैंने फ़ोटो ली है, इसमें आपको ऑप्शन देखने को मिलती है जिससे आप ले सकते हो। तो भाई काफ़ी अच्छी फ़ोटो निकल कर आएगी। भाई प्राइमरी कैमरा से मुझे यहाँ पर कोई भी शिकायत नहीं है, काफ़ी अच्छे से ये वर्क कर रहा है। आपको जितना बारह हज़ार रुपये में देखने को मिलना चाहिए उतना मिल रहा है। अगर आप दूसरी लोकेशन की बात करो, यहाँ पर भी आप देख सकते हो स्काई वगैरह काफ़ी अच्छे से यहाँ पर मेंशन किए गए फ़ोटो में, डिटेल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को आपको मिल जाती है। अब टू एक्स की फ़ोटो की अगर हम बात करें तो उतनी ज़्यादा क्वालिटी नहीं गिरती है भाई। इसमें आप टू एक्स तक आराम से इजीली काफ़ी अच्छे शॉट्स निकाल सकते हो। फोर एक्स में भाई क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा गिर जाएगी।
इसमें फ्रंट कैमरे में यार आपको ई I S देखने को नहीं मिलता है और कोई ऑप्शन नहीं है, तो इसलिए स्टेबलाइजेशन भी आपको कुछ यहाँ पर ज़्यादा खास देखने को नहीं मिलती है। तो इस टाइम धूप नहीं है और क्वालिटी कैसी निकल कर आ रही है आप मुझे बता सकते हो। I think colours वगैरह ओके ओके है, लेकिन क्वालिटी थोड़ी सी डाउनग्रेड आपको फील होगी जब थोड़ी सी लाइट यहाँ पर कम है। लेकिन अकॉर्डिंग टू प्राइस यार काफ़ी अच्छे से अभी तो वीडियो ये निकाल रहा है, आप देख सकते हो। ऑलमोस्ट डायनामिक रेंज आपको ठीक ठीक सी देखने को मिलती है। पीछे तो भाई दिख रहा है लेकिन इसका वॉश आउट हो चुका है, तो कुछ इस तरीके की आपको क्वालिटी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी।
अब तेरह मेगापिक्सल की सेल्फी से भाई इसमें आप सेल्फी भी काफ़ी अच्छी निकाल सकते हो। भाई एक्सपेक्टेशन मैं पहले ही बता दूँ आपको, इतनी रखनी जितना कि एक बारह मेगा बारह हज़ार रुपये का फ़ोन भाई आपको दे सकता है। तो अगर आप उतनी एक्सपेक्टेशन रखोगे तो मेरे ख्याल से आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। बहुत अच्छी ये सेल्फी निकाल कर आपको दे देगा। पोर्ट्रेट मोड में भाई एज डिटेक्शन कई बार ऊपर नीचे हो जाती है फ्रंट कैमरा में, लेकिन वो बारह हज़ार रुपये के हिसाब से भाई हर फ़ोन में आपको देखने को मिलेगी। तो फ्रंट कैमरा दोस्तों इसका ओके ओके मुझे लगा यहाँ पर। तो ये था दोस्तों इसका कुछ कंप्लीट camerareview. तो भाई आपको अगला किस फ़ोन का देखना है वो आप कमेंट।